हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर के आई हूँ और देखते हैं क्या क्या टिप्स हैं। तो सबसे पहली वाली टिप्स मेरी ये है कि यहाँ पे ये मैंने लिए हैं जो ये दीपक हैं, जो मिट्टी वाले दीपक रहते हैं, ये ख़राब हैं मतलब यूज किए हुए हैं। तो इनका हमें क्या करना है, बहुत ही यूजफुल टिप्स बताऊँगी। ये मतलब पहले हम इसको मिक्सी में इनको पीसेंगे, उससे पहले हम थोड़ा सा इनको तोड़ लेते हैं, क्योंकि फिर मिक्सी में ज़्यादा ही लोड होगा तो पिसेंगे नहीं अच्छे से। तो मैं थोड़ा सा जिसमें हम अदरक कूटते हैं उसमें थोड़ा सा इनको तोड़ करके मिक्सी में जब पीसेंगे तो सारे को मैंने तोड़ लिया है। अब इसको हम मिक्सी में एकदम बारीक पिस जाता है थोड़ी देर में ही। इसमें थोड़ा बहुत जो बचा हुआ है उसको हम निकाल करके फेंक देंगे और जो बारीक एकदम पिसा हुआ है, थोड़ा दरदरा ही है, उसका हम यूज करेंगे। इसका पाउडर जैसा बन गया है। इसका हमें क्या करना है चलिए देखते हैं। बहुत ही काम आने वाला है ये वाला टिप्स। तो यहाँ पे ये है कुकर। कुकर के क्या रहता है कि मतलब बहुत जल्दी ही मतलब हम कभी-कभी जल्दीबाजी में साफ़ कर कर देते हैं और ध्यान नहीं देते हैं। तो ये थोड़ा गंदा हो रखा था मेरा कुकर है, जो काफ़ी पुराना कुकर है ये। और इसके इस मतलब इस पाउडर से ना हम सिर्फ जो एल्यूमिनियम के बर्तन या फिर लोहे के जो बर्तन रहते हैं उनको ही साफ़ कर सकते हैं, इसी पर ये काम करेगा। और ये स्टील के बर्तनों पे तो नहीं शायद यूज आएगा, क्योंकि गांव में हमने देखा होगा, गांव में चूल्हे की जो राख होती है और ये ईंट होती है ना, ईंट जो होता है उससे ही इस तरीके के बर्तनों को साफ़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे ईंट तो कहाँ मिलेंगी। तो मैं इस तरीके से मतलब इस कुकर को देखेंगे आप एकदम से अच्छे से चमक जाएगा इस पाउडर जो मैंने ये बनाया है। आप इसे डिब्बे में भर के रख दें, तब भी आपके बर्तन को ज़्यादा गंदे दिखें तो आप तब यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा ना पानी नहीं लगाना है, थोड़ा सा विम जेल भी लगाएंगे इसमें, जिससे कि मतलब थोड़ा सूखा तो नहीं मतलब साफ़ होएगा, काम नहीं करेगा वो ज़्यादा, थोड़ा गीला सा हो जाएगा तो अच्छे से हमारा कुकर एकदम क्लीन हो जाएगा। आप देखेंगे थोड़ी देर के लिए हमें इसे रखना पड़ेगा, क्योंकि बिना मेहनत के तो कोई काम होता ही, थोड़ी सी मेहनत तो करनी ही रहेगी, तभी हमारा कुक मतलब कोई काम अच्छे से करना है तो मेहनत तो करनी ही रहती है। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुकर को अच्छे से एकदम साफ़ कर लिया है, अभी मैंने पानी से धुला नहीं है। और यहाँ पे ये एल्यूमिनियम की कढ़ाई ही है, उसको भी मैंने इस पाउडर से और थोड़ा सा विम जेल डाल करके क्लीन कर लिया। ये कढ़ाई ना मेरी बहुत ही पुरानी कढ़ाई है और ये पहली गांव से लाई हुई है, गांव में भी बहुत यूज हुई है चूल्हे पर, इसीलिए मैं नीचे से साफ़ से नहीं करती हूँ। और ये ज़्यादातर मैं इसको बहुत कम यूज़ करती हूँ, कुछ स्टीम वगैरह करना रहता है उसी में इसका यूज होता है। तो यहाँ पे मैंने कुकर के ढक्कन को, कुकर को इसी पाउडर और विम जेल लगा करके अच्छे से साफ़ कर लिया, एकदम से चमक गए हैं सारे। बहुत ज़्यादा ही कुकर गंदा हो रखा था नीचे से और डेली ही यूज आता है। आप देख सकते हो कितना अच्छे से साफ़ हो गया है। तो आप इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं अगर आपके घर में कोई एल्यूमिनियम या लोहे के बर्तन इस तरीके से ख़राब हैं। और नेक्स्ट मेरा यहाँ पे है ये पोछा का बता रही हूँ मैं कि क्योंकि मुझे ये चेंज करना था। ये जो पोछे में नीचे लगा हुआ रहता है ना, इसको काफ़ी एक डेढ़ साल से लगा हुआ है ये, क्योंकि मैं ऐसा नहीं है कि डेली इसी से पोछा लगाती हूँ, बैठ कर के भी लगा, वीक में एक दो बार तो बैठ के ही लगाती हूँ मैं, इससे भी लगा लेती हूँ। और ये ख़राब हो रखा था तो मैं इसे ये नया मैंने इसमें लगा दिया है। और इसको हमें पुराने वाले का हमें क्या करना है, इसको मैं फेंकूँगी नहीं, इसका मैं आपको बहुत ही एक अच्छा टिप्स बताऊँगी। इसको पहले हम साबुन से अच्छे से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि ये अच्छे जब उसमें उसमें लगा रहता है, डंडे में लगा रहता है तो अच्छे से साफ़ नहीं कर पाते हैं, उसमें से निकाल करके ही साफ़ अच्छे से हो पाता है। तो मैं इसे साबुन से अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। तो हम पहले इसे साफ़ कर लेंगे, उसके बाद इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। और इसका मैं क्या करूँगी आपको भी पता चलेगा। पहले मैं इसे अच्छे से साफ़ कर लूँ। और मतलब जिस तरीके से हम बैठ कर के पोछा लगाते हैं तो कोई कपड़ा ही लेते हैं, तो मैंने इसे अच्छे से साफ़ कर लिया और इसे अच्छे से पानी इसका निचोड़ देंगे। उसके बाद आप इसको बहुत ही अच्छा पोछा लगता है बैठ कर के जब हम लगाएँगे इससे। तो आप एक बार इस टिप्स को फॉलो करें तो आपको पता चलेगा कितना यूज़फुल टिप्स है ये। तो यहाँ पे नेक्स्ट मेरा सबसे लास्ट टिप्स ये है कि यहाँ पे मैं बना रही थी दाल, तो मैंने दाल के लिए तड़का बना लिया है। तो मैं दाल के तड़के में ही कटा हुआ हरा धनिया डाल देती हूँ, जिससे कि दाल का टेस्ट बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाता है, अलग ही टेस्ट हो जाता है। आप मतलब दाल बनने के बाद में डालने से अच्छा है कि आप तड़के में दाल में डाल दें ये लहसुन वो धनिया, तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा अलग सा एकदम। आप ऊपर से भी डाल सकते हो। पहले आप ना इसमें तड़ दाल डालने से पहले तड़के में ही अगर धनिया कट करके डालोगे तो आपकी दाल का टेस्ट बिल्कुल बाहर के जैसे बाहर खाते हैं ढाबा वाबा में वैसा टेस्ट आएगा। तो मैं इसी तरीके से तड़का में ज़्यादातर तो मैं तड़के में ही डाल देती हूँ। तो मैंने दाल को डाल दिया है और आप चाहो तो इसमें ऊपर से भी तड़का लगा सकते हो। और सबसे लास्ट में इसमें गैस ऑफ करने के बाद में मैं इसमें डालूँगी आधा नींबू का रस। इस नींबू के रस से भी खट्टापन आता है दाल में, तो बहुत अच्छा लगता है। मेरे घर में तो सब इसी तरीके की दाल खाते हैं, तो मैं इसी तरीके से बनाया है। आप मेरे तरीके से एक बार बना करके देखना, टेस्ट एकदम दो गुना।
और ये मेरा टिप्स है दूध को लेकर के। यहाँ पे मैंने दूध गर्म किया था। ज़्यादातर क्या रहता है, दूध को हम लो फ्लेम पर गर्म करने के लिए छोड़ देते हैं और दूध ऊपर आ जाता है, सारे भगोने में लग जाता है। और अगर हम इसे इसी तरीके से छोड़ देंगे और इसे हम फ्रिज में रख देते हैं तो सारी मलाई ना भगोने से ही लगी रह जाती है और छुड़ाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हमें क्या करना है, इस मलाई को जब ये दूध बिल्कुल जब गर्म है, जब मैं अभी मैंने गैस ऑफ़ किया था, तुरंत ही हम एक कटोरी में मैंने लिया है पानी और थोड़ा सा ना पानी में हाथ लगा के इस कटोरी में और थोड़ा सा तुरंत ही हम इसे भगोने से सारी मलाई को छुड़ा देंगे। इस तरीके से करने से क्या रहेगा कि मतलब हमारा जो भगोना है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और मलाई जो भी वेस्ट है इसमें और चिपकेगा नहीं, अच्छे से सारी मलाई साथ ही साथ छूट जाएगी और फ्रिज में भी रख देंगे आप तो सारी मलाई बीच में ही इकट्ठा रहेगी, भगोने से लगी नहीं रहेगी। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसे कर रही हूँ पानी लेकर के कटोरी में। और थोड़ा सा क्योंकि गर्म रहता है भगोना तो थोड़ा सा ठंडा पानी लगा करके इस तरीके से हम साथ ही साथ करते रहें, कर देंगे ना तो हमारी जो मलाई है भगोना बिल्कुल।
और सारा हमारा जो है ये दूध अच्छे से मतलब मलाई इकट्ठा हो जाएगी, बीच भगोने में ही, साइडों में नहीं जाएगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। ये जो पट कटोरी में जो मैंने पानी लिया है, इस पानी से आप आटा भी लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें जब मैं हाथ से मतलब कर रहे हैं तो थोड़ी बहुत मलाई इस पानी में भी चली गई है। आप चाहते हो तो इस पानी का भी यूज हो सकता है। अगर आप आटा लगा देंगे इससे तो पानी भी वेस्ट नहीं जाएगा। मलाई तो इसमें थोड़ी बहुत हाथ से चली ही जाएगी, क्योंकि मैं इसी में टच करके देखिए इस तरीके से कर रही थी। तो आप इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि हमारा अब सर्दियों का टाइम है, थोड़ा सा भी मलाई को अगर भगोने में ऐसे ही लगी रहेगी, थोड़ा बाहर भी रखोगे आप तो अच्छे मतलब छूटती भी नहीं है और सारी मलाई लग जाती है अच्छे से साफ़ करने में। नेक्स्ट यहाँ पे मैं बच्चों के लिए बना रही थी सैंडविच टिफ़िन के लिए। तो ज़्यादा मतलब मैंने कुछ नहीं लगाया है सैंडविच में, सिंपल से सैंडविच बना रही हूँ, क्योंकि ब्रेड रखे थे और बच्चों को देना झटपट से हम कैसे सैंडविच तैयार कर सकते हैं। एक साइड में मैंने लगाया है टमाटो केचप और दूसरी साइड में मैंने लगाया है इसमें मोयनीज वाइट सॉस होता है, वेज मोयनीज आती है जो वो वाला, जिससे कि बच्चों का टेस्ट भी मतलब अच्छा आता है इसका और बच्चे खा भी लेते हैं। तो इस तरीके से एक टिफ़िन तैयार हो जाएगा, शॉर्ट ब्रेक रहता है जो, तो सिंपल से हम झटपट से बना करके तैयार कर सकते हैं, क्योंकि मेरे पास में ज़्यादा कुछ नहीं था सैंडविच बनाने के लिए। बच्चों ने टमाटर लगाने के लिए कर दिया था मना, टमाटर नहीं खाते हैं, कम खाते हैं, तो मैंने एक प्याज कट कर लिया था स्लाइस में और इस तरीके से हम लगा देंगे खीरा और टमाटर, खीरा और प्याज को। टमाटर तो मैंने लिया ही नहीं है। इस तरीके से करेंगे तो आपके सैंडविच बनके तैयार हो जाते हैं। बच्चों की तो पसंद होती ही है, इस तरीके की चीज़ें बच्चों को बहुत पसंद आती हैं। तो यहाँ पे मैंने एक सैंडविच बना के कर दिया है तैयार। इसके ऊपर हम लगा देंगे बटर। बटर को पहले ही लगा दें एक साइड में और फिर दूसरी साइड में तवे पर रखने के बाद ही आप लगा दें, सैंडविच बन के हो जाएगा। हमारा।